अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज जनाब साहब मैं आप लोगों के लिए ले आई हूँ एक बहुत ही मज़े का, बहुत ही मज़े का, बहुत ही वीआईपी किस्म का Face wash और Face pack. ठीक है, ये ऐसी चीज़ है कि अगर आप लोग इसको अपने फेस पर ten to five to ten minutes अगर अपने फेस पर स्टे भी करना चाहें तो it's okay, आप स्टे कराओ, बहुत ही अच्छा, बहुत ही मुफीद, बहुत ही फ़ायदेमंद है। और अगर let's suppose आप लोगों ने इसे अपना Face wash करना है तो फिर भी ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। ठीक है, और सारा ही ऑर्गेनिक तरीके से बनाया गया है, फूलों की पत्तियों से, और बहुत ही अच्छे अच्छे इसमें इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं कि आप लोगों की स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद हैं। तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, इसको अप्लाई करने का तरीका दिखाती हूँ और सभी मैं आज इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगी, आप लोगों से शेयर करूंगी ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाएगा कि किस किस तरीके से इसको अप्लाई करना है। आप इसको अपने फेस पर मसाज करके और उसके बाद टू मिनट्स के लिए इसको अपने फेस पर स्टे कराएं। स्टे कराने के बाद उससे अपना फेस जो है वो नॉर्मल वाटर से अच्छे तरीके से वॉश कर लें। उफ कमाल, आपका आपका जो फेस है इतना अच्छे से ग्लो करने लगेगा, इतना ब्राइट हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। ठीक है, तो ये ऐसा Face wash है कि आप लोग इसको बनाकर अपने वॉशरूम में छोटा सा बॉक्स में डालकर अपने वॉशरूम में रख सकते हैं। जब भी आप लोग अपना Face wash करोगे, Face wash करने के बाद आपने इससे अपना फेस अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। मतलब अपने फेस पर इसको लगा के हल्का सा इससे मसाज करना है और उसके बाद आपने अपना फेस वॉश जो है वो नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। और यकीन करें आपका वन वीक के अंदर आप चमकने लगोगे। ठीक है, ये तो मैं बहुत ज़्यादा अरसा बता रही हूँ कि आप लोग कहें कि यार टू टू डेज़ क्यों नहीं बताए, वन डे ऐसा ही है बिल्कुल। वन डे के बाद आपको एक बहुत अच्छा डिफरेंस लगेगा, लेकिन यह है कि वन वीक के बाद आप बहुत ही अच्छे से आपकी स्किन बहुत प्यारी, बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगी। तो जनाब ये है वो बहुत ही अच्छा सा Face pack यानी कि फेस मास्क यानी कि Face wash, जो कि आप लोगों की स्किन को बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, बहुत ही नरम मुलायम और बहुत ज़्यादा प्यारा बना देता है। और यकीन करें बहुत ही नुमाया फ़र्क आप लोगों को नज़र आएंगे, बहुत ही मज़े की चीज़ है ये। और ये जनाब साहब आप लोग अपने फेस पर लगाओगे बेहतरीन लगेगा, बेहतरीन। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मैंने इसको किस किस तरह बनाया है।
तो जनाब मैं अब आप लोगों से शेयर करती हूँ इसको बनाने का तरीका। सबसे पहले एक बहुत साफ़ सुथरा सा आप लोगों ने बॉल ले लेना है और इसके अंदर आप लोगों ने डाल लेना है बेसन। बेसन जनाब साहब आपकी स्किन के लिए बहुत ही बेहतरीन है, ये आपकी स्किन पर से टैन को रिमूव करता है। अच्छा जनाब साहब ये आपकी स्किन पर एक्नी और पिंपल्स वगैरह को भी रिमूव करता है, एक्सफोलिएट करता है आपकी स्किन को, आपकी स्किन को ब्राइट करता है और एक्सेस ऑयल जो होता है वो आपकी स्किन से रिमूव करता है। और अब जनाब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा बहुत ही बेनिफिशियल है आपकी स्किन के लिए, आपके हेयर के लिए, और ये आपकी स्किन को लाइट करता है, ब्राइट करता है। आपकी स्किन की जो टोन होती है उसको बहुत ही अच्छे से ये लाइट कर देता है और आपके जो रिंकल्स होते हैं आपके फेस पर उनको भी रिमूव करता है, एक्सफोलिएट करता है आपकी स्किन को। और अब हम डालेंगे गुलाब की पत्ती का पाउडर, ठीक है, यानी कि रोज़ पेटल का पाउडर जनाब। और जनाब साहब ये गुलाब की पत्ती हमने डाली है, ये एंटीऑक्सीडेंट है और जनाब साहब इसका जो पाउडर है वो आपकी स्किन के लिए बेहद मुफीद है।
आपकी स्किन को हर किस्म की इरिटेशन से महफूज करता है और आपकी स्किन को कूलिंग इफेक्ट देता है। बहुत ही अच्छे से आपकी स्किन पर से जो फाइन लाइंस हैं, रिंकल्स हैं, उनको बहुत ही अच्छे से रिमूव करता है। बहुत ही अच्छा Face pack बनता है। इसके साथ आपकी स्किन एक किस्म की मेंटेन हो जाती है। आपकी स्किन पर डार्क स्पॉट्स जो हैं वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाते हैं। और जनाब अब हम इसको अप्लाई करेंगे अपने फेस के ऊपर। फेस को पहले बहुत ही अच्छे तरीके से आपने इस तरह वॉश कर लेना है। किसी भी किस्म का ना कोई मेकअप है, ना कोई क्रीम लगाई हुई है, ना कोई सीरम लगाया हुआ है। बिल्कुल मैंने अपने फेस को अच्छे तरीके से रिमूव कर लिया है हर किस्म की डर्ट से, हर किस्म की पॉल्यूशन से। और हो सके तो इससे पहले आप अच्छे से जो है वो किसी भी Face wash से अपना फेस अच्छे तरीके से वॉश कर लें ताकि आपके फेस पर किसी भी किस्म की डर्ट ना हो। और उसके बाद फिर आप लोगों ने जो है वो इस तरह से इसको बना लेना है। थोड़ा सा पानी डाल लेना है या रोज़ वाटर जैसे आप लोगों को सूट करे, लेकिन कोशिश किया करें विंटर्स में रोज़ वाटर कम यूज़ किया करें क्योंकि ये आपकी स्किन को ड्राई करता है। और यहाँ पे मैंने डाल लिया है थोड़ा सा पानी और मैं इस तरह से पेस्ट बना लूँगी। अच्छा जनाब, जब आप लोगों इस पाउडर को बनाने लगोगे तो ये कोशिश किएगा कि इन सब चीज़ों की मिकदार जो है वो आप इक्वल रखें। आप इसके अंदर बादाम का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, आ, मतलब जिनकी ड्राई स्किन है वो आराम से इसमें बादाम का पाउडर ऐड कर सकते हैं। वो आपकी स्किन को जो है वो बहुत ही अच्छे से मॉइस्चर प्रोवाइड करता है। आपकी स्किन बहुत ही अच्छे से उससे ग्लो करने लग जाती है। तो मैंने फ़िलहाल इसमें नहीं डाला क्योंकि मैंने उसके लिए बनाया हुआ था एक और Face pack, ठीक है, वो मैं वो भी मैंने आप लोगों से शेयर किया हुआ है पहले ऑलरेडी। आप मेरी वीडियोस में आप लोग देखें, बहुत ही अच्छा सा वो भी Face pack है, Face wash वो भी मैंने अपने वॉशरूम में रखा हुआ है। जब भी मैं Face wash करने जाती हूँ तो आराम से उससे भी Face wash कर लेती हूँ और इससे भी। तो आप देखें इस तरह पानी डालने से ये बहुत ही अच्छे से इसका कलर हो गया। पहले ये ऑफ वाइट कलर में था, लेकिन अब जैसे ही पानी डाला है तो ये जनाब साहब पिंक कलर में हो गया, लाइट पिंक कलर की टोन में आ गया है क्योंकि इसके अंदर डाली हुई है गुलाब की पत्तियाँ। गुलाब की पत्तियाँ आपके फेस के लिए, फेस की स्किन के लिए बेहद मुफीद हैं, ठीक है। आप जब भी इसको लगाओगे आपकी स्किन में बहुत ही अच्छे से फाइन लाइन्स वगैरह, रिंकल्स वगैरह जो होंगे वो अच्छे से रिमूव हो जाएंगे और आपकी स्किन डे बाय डे जो पिंकिश पिंकिश सी होती जाएगी और बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत होती जाएगी। और जनाब साहब आप इस तरह देखो, बहुत ही हल्के हाथों से आपको इसको मसाज करना है क्योंकि इसमें है चावल का आटा। चावल का आटा आपकी स्किन पे थोड़ा सा चुभता है, तो इसी वजह से आप लोगों को ख़ुद नहीं पीसना उसको, आपने उसको लेना है मार्केट से। मार्केट से बिल्कुल ही अच्छे से ग्राइंड हुआ हुआ जो चावल का आटा होता है वो आप लोगों ने ले लेना है ताकि आपकी स्किन पर किसी भी किस्म का कोई रैश ना डाले। तो आप लोग इस तरह से देखो, मैं इसको आराम से मसाज करूंगी अपने हाथों पे, अपनी नेक पर और इस तरह से उन एरियाज।
जहाँ पर पैचेस पड़े हुए हैं, ड्राइनेस हो रही है। चलें जी, मिलते हैं टू मिनट्स के बाद। टू मिनट्स स्टे करके और उसके बाद मैं Face wash करके आप लोगों के सामने आती हूँ।
तो यहाँ पे जनाब आप लोग देख सकते हो मैंने फेस को बहुत ही अच्छे से वॉश कर लिया है। मैं जो डर्ट वगैरह थी वो भी अच्छे से रिमूव हो गई है मेरे स्किन पर से। बहुत ही प्यारा, बहुत ही अच्छा सा ग्लो आ रहा है मेरे फेस के ऊपर, नोज़ के ऊपर आप लोग देख सकते हैं किस कदर ग्लो आ रहा है। और मेरी स्किन इस कदर सॉफ्ट हो जाती है ना इसको यूज़ करने के बाद कि जैसे स्किन को बहुत ही अच्छे से सुकून आ गया हो। तो जनाब देखिए मेरा फेस किधर किस कदर ग्लो कर रहा है, मेरी नोज़ किस कदर लाइटें मार रही है। <laughs>
तो जी जनाब, अब आप लोग मुझे ये बताएं कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी है, आप लोगों को मज़ा आया, आप लोगों को लगा कि मेरे फेस पर कितना ज़्यादा फ़र्क हो गया है, मेरा फेस किस कदर खूबसूरत लग रहा है, किस कदर ब्राइट हो गया है, बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने प्यारों से शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। चलें जी, मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। रब राखा।